हेलो फ्रेंड्स, मैं Noratram Loroli और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Ambedkarite People's Voice को। दरअसल आपको बता दें कि जो BSP सुप्रीमो Mayawati है वो लोकसभा चुनाव को लेकर पूरी तरीके से Active हो चुकी है और कई सारी जगहों पर उन्होंने लोकसभा प्रभारी नियुक्त कर दिए, जोनल इंचार्ज है वो नियुक्त कर दिए, विधानसभा प्रभारी नियुक्त कर दिए और उनको दिशा निर्देश है लोकसभा प्रभारियों, विधानसभा प्रभारियों को दे दिए गए हैं कि आप फील्ड में जाकर फीडबैक ले और लगातार काम करें कि क्या किसका रिस्पॉन्स किस प्रकार आ रहा है, उसके बाद आगे की रणनीति बनाई जाती है। आपको बता दें कि इसके जो कई नाम है उसका ऐलान है वो अगले हफ्ते हो सकता है। ये बहुत ही बड़ी खबर आपको मैं बता रहा हूं, अगले हफ्ते कई नामों का है वो ऐलान हो सकता है। इसमें सपा जो बसपा है, सपा भी अपने जो पत्ते हैं वो अगले हफ्ते खोल सकते हैं और आरएलडी के तो दो नाम तो उनके तय है, लेकिन तीसरी सीट उनको जो मिली है उसका नाम का ऐलान भी है वो हो सकता है। और समा जो आरएलडी से तीसरा नाम कौन हो सकता है इसका हम आपको बता दें कि दो नाम तो अजीत चौधरी और जयंत चौधरी उनके पार्टी के है ही। इसके साथ जो अगला नाम हो सकता है वो एक सब एक सांसद पूर्व में अभी अभी कुछ ही दिनों पहले जुड़े हैं आरएलडी से, तो शायद उनको टिकट मिल सकता है। तो ये बड़ी खबर मैं आपको बता रहा हूं सूत्रों के हवाले से नहीं बल्कि अपनी पुख्ता प्रामाणिकता के साथ कि आरएलडी से उस व्यक्ति को टिकट मिल सकती है। तो आप देख लीजिए कि कौन ज्वाइन किया है, उसके हिसाब से उनको टिकट मिल सकती है। और आपको बता दें कि बुलंदशहर और अलीगढ़ जो जोनल है या अलीगढ़ जो बुलंदशहर है उनके अंदर 28 तारीख को, 28 फरवरी को बीएसपी अपने प्रत्याशी या प्रभारी घोषित करेगी। इसी के बाद आपको बता दें कि 27 तारीख को है वो सहारनपुर से अपने प्रत्याशी घोषित कर सकती है। और जहां से सबसे ज्यादा चर्चाएं चल रही है नगीना, वहां से भी प्रत्याशी घोषित कर सकती है, क्योंकि नगीना और सहारनपुर दो ऐसी सीटें हैं जहां पर यह चर्चाएं चल रही है कि BSP सुप्रीमो Mayawati खुद चुनाव है वो लड़ सकती है। इससे पहले आपको बता दें कि पूरी तरीके से Active हो चुकी है और अगले हफ्ते है वो कई नामों के वो ऐलान हो सकते हैं, जिनमें आपको मैं बता दें कि बुलंदशहर, अलीगढ़, सहारनपुर, नगीना सहित ये कई बड़े बड़े ऐसे हैं जो बसपा के खाते में आए हैं और बसपा यहां से अपने अगले प्रत्याशियों के घोषित कर सकती है। आपको हम बड़ी खबर दे रहे हैं कि बुलंदशहर और अलीगढ़ में अट्ठाईस तारीख को बसपा अपने प्रत्याशी या प्रभारी घोषित करेगी। सहारनपुर में सत्ताईस तारीख को एक मीट कारोबारी बताए जा रहे हैं, यहाँ पर बहुत ही बड़े मीट कारोबारी है, उनको लोकसभा का प्रभारी बनाया जा रहा है। और आपको बता दें कि जो बसपा है उसके अंदर वही प्रभारी जो होता है वही लोकसभा का चुनाव लड़ता है, मतलब जो प्रभारी जिसको नियुक्त किया जाता है, अगर इन दो नगीना और सहारनपुर में से किसी व्यक्ति को बनाया जाता है और आखिर में बसपा सुप्रीमो Mayawati चुनाव लड़ने का ऐलान करती है तो इनको वहां से हटाया भी जा सकता है। लेकिन ज्यादातर यही रहता है कि जिन व्यक्तियों को प्रभारी बनाया है वही अब पे चुनाव लड़ेंगे। लेकिन एक नाम बड़ा सामने आ चुका है, आपको बता दें कि जो नगीना सीट है, रिजर्व सीट है, जहां से BSP सुप्रीमो Mayawati के चुनाव लड़ने का उम्मीद जताई जा रही है, जहां से ये उम्मीद है कि BSP सुप्रीमो Mayawati है वो चुनाव लड़ेगी, वहां से एक बड़ा ऐलान हो चुका है और ये साफ हो चुका है कि नगीना से हर गिरीश चंद्र बहुजन समाज पार्टी के नेता गिरीश चंद्र है वो वहां से चुनाव लड़ सकते हैं। जी हां, हम आपको बड़ी खबर दे रहे हैं कि लोकसभा प्रभारी नगीना सीट जहां से BSP सुप्रीमो Mayawati के चुनाव लड़ने का है, वहां पर प्रभारी बीएसपी के नेता गिरीश चंद्र को लोकसभा प्रभारी बनाया जा रहा है। जी हां, इसका ऐलान भी कभी भी हो सकता है, 27 तारीख को इसका भी ऐलान या 28 को हो सकता है। लेकिन बुलंदशहर, अलीगढ़, सहारनपुर के अगर आप रहने वाले हैं तो आपको बता दें कि आपके लिए बड़ी खबर है, 28 और 27 को इन बड़े जो नाम है उनका ऐलान होगा। कभी भी इनका नामों का ऐलान है वो हो सकता है। ये खुद समाज जो बहुजन समाज पार्टी की तरफ से आधिकारिक ये पुष्टि की जा चुकी है। और आपको बता दें कि इसके अलावा भी जो पूरी तरीके से एक्टिवेट है, जो कार्यक्रम है वो जोनल इंचार्ज के तरीके से किए जा रहे हैं। जो सभाएं हैं छोटी छोटी बैठकें वो अलग अलग विधानसभा स्तर पर की जा रही है। खुद प्रदेश अध्यक्ष यहाँ पर मॉनिटरिंग कर रहे हैं, लगातार अलग अलग जगहों पर मीटिंगें ली जा रही है, या आप खुद देख रहे हैं अपने इलाके के अंदर। तो इससे ये साफ हो चुका है कि जो एक्टिव मोड है वो तो पूरी तरीके से हो चुका है। अब जो आधिकारिक सूची है उसकी जो आने की उम्मीद है वो मार्च के पहले सप्ताह के अंदर आने की उम्मीद जताई जा रही है। लेकिन इन ऐलानों से पहले BSP सुप्रीमो Mayawati है जो बिहार सहित जो अन्य राज्य है इंडिया के, उन सब की जो समीक्षा है वो करना चाहती है। उनको वहां से फुर्सत मिलने के बाद वो सीधे लखनऊ आएगी और उत्तर प्रदेश के जो चुनावी समीकरण है उनको बनाने के अंदर व्यस्त रहेगी। उसके बाद पूरा समय उनका उत्तर प्रदेश के अंदर ही रहेगा। मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ, तब तक आपसे लेते विदा। जय भीम, जय भारत।
आप हमारे चैनल Ambedkarite People's Voice को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए और पाइए हर वीडियो की नोटिफिकेशन।